ये घोषणाओं की सरकार है। संतावन से ज़्यादा घोटाले इस राज्य में, नीतीश कुमार जी के राज में हुआ है और लोगों को लुभावना नारा देकर लोगों को ठगने का काम आज तक किया है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities और आपके साथ मैं हूं वसीम खान। 2020 चुनावी वर्ष है और पूरा बिहार चुनावी रंग में मानो रंग चुका है। NDA भी खूंटा गाड़ चुकी है, लगातार कैंपेनिंग चल रहा है, कोई वर्चुअल रैली कर रहा है तो कोई जनता तक जाकर बता रहा है कि किन मुद्दों को लेकर इस बार वो उन्हें वोट करे। खैर, कल नित्यानंद राय ने एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि गांव से लेकर देश की बात NDA करती है, कोई खास परिवार की बात नहीं करती। इस मुद्दे पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए आरजेडी के कद्दावर नेता, विधायक सह मुख्य प्रवक्ता Bhai Virendra जी मौजूद है। सर, नित्यानंद राय ने जिस तरीके से बयान दिया कि गांव से लेकर देश की बात NDA करती है, कैसे देख रहे हैं?
देखिए, इनके पास केवल बयान के अलावा कुछ नहीं सर जमीन पर है।
अच्छा।
ये घोषणाओं की सरकार है और लोगों को लुभावना नारा देकर लोगों को ठगने का काम आज तक किया है।
हम्म, हम्म।
लेकिन हमको अब लगता है कि जनता भी इनके लोक लुभावने जो नारे हैं, वादे हैं, वो सबको समझ गई है कि ये चीटर लोग हैं।
हम्म, हम्म, अच्छा।
और इस चीटर लोग को इस बार अपना वोट से जो बिहार में चुनाव होने जा रहा है, इस बार बदला लेने का काम करेगी।
तंज कसते हुए तो उन्होंने यह भी कहा है कि औरों की तरह परिवार, खास परिवार की बात NDA नहीं करती।
अरे कौन परिवार की बात करता है, वो जांच करा ले, उनके परिवार में कोई एमपी है, कोई एमएलए है, कोई मारा मारी कर रहा है एमएलए बनने के लिए।
जी। हम्म।
तो जिसकी, जिसका बेटा परिवार राजनीति अगर करता है, अगर राजनीति में भाग लेता है, सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में काम करता है, अगर वो राजनीति में आता है तो उसको परिवारवाद नहीं कहा जाएगा।
हम्म।
जैसे जज का बेटा ही जज क्यों होता है, ये पहले हमको बताइए। आईएएस का बेटा ही आईएएस क्यों हो जाता है, बताइए। इसके पीछे कुछ कारण है, क्योंकि उसकी दिलचस्पी उसमें रही है, इसलिए वो होता है।
अच्छा, चिराग पासवान मुखर तरीके से बातों को उठाते हुए दिख रहे हैं इधर पर, उसको लेकर नित्यानंद का कहना है कि तूल देना इसे सही नहीं है, विपक्ष इसे तूल दे रहा है, सिर्फ चिराग पासवान और NDA जो है उनकी दिल से मिलन है।
नहीं, सी ठीक है, लेकिन NDA में सब कुछ ठीक ठाक नहीं है।
अच्छा।
और जिस तरह से चिराग पासवान ने सवालों का बौछार लगा दिया है, माननीय मुख्यमंत्री से सवालों का जवाब मांगा है और एक भी सवाल का जवाब उन्होंने नहीं दिया है, चाहे वो दलितों का मामला हो, बिहार के विकास का मामला हो, चाहे अन्य जो चीज़ें हैं जो उन्होंने अपराध पर बोलने का काम किया है, जो महिलाओं के साथ बलात्कार, सामूहिक बलात्कार हो रहे हैं, रोज अपराध बढ़ता चला जा रहा है, संतावन से ज़्यादा घोटाले इस राज्य में नीतीश कुमार जी के राज में हुआ है।
जी। हम्म।
अगर वो सवाल उठाते हैं तो उसका जवाब देना चाहिए। इसलिए NDA में सब कुछ ठीक ठाक नहीं है। आने वाले समय में इंतजार कीजिए।
अच्छा, तमाम जो विपक्षी दल हैं वो ये भी तो कहते नजर आ रहे हैं कि आरजेडी बड़ी पार्टी है, इसलिए जो घटक दल उनके महागठबंधन के उनको तवज्जो नहीं दे रहे, उपेंद्र कुशवाहा को तवज्जो नहीं दे रहे, जीतन राम मांझी को तवज्जो नहीं दिया गया, इसलिए उन्होंने महागठबंधन का साथ छोड़ दिया। ये आरोप तो आरजेडी पे भी लग रहा है।
ये सब गलत बात है। यहाँ बड़े भाई के भूमिका में आरजेडी है, लेकिन हम सभी घटक दल के लोगों को समान तरीके से इज्जत और सम्मान देते हैं और महागठबंधन ऑल इज़ वेल, सब ठीक ठाक है।
चलिए, महागठबंधन में ऑल इज़ वेल है ऐसा Bhai Virendra कह रहे हैं। चुनावी साल है, कसमकस और तंज कसना तो लगातार जारी रहेगा। अब देखना ये होगा कि जनता किसे आशीर्वाद देती है और लगातार जो है सत्ता पक्ष और विपक्ष वो जनता के बीच जो है वर्चुअल रैली के तरीके से या फिर डायरेक्ट जन संवाद करे उस तरीके से भी मिल रही है। देखना ये होगा कि जनता किसे आशीर्वाद देती है, युवा तेजस्वी यादव को या फिर से नीतीश कुमार को। Live Cities के साथ बने रहे। आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लें। कैमरा पर्सन जैकी के साथ मैं वसीम, Live Cities पटना।